हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके सिंह। आज हम बात कर रहे हैं 66वें BPSC GS Paper 1 की। मैं इससे पहले दो वीडियो आप लोगों को दे चुका हूं जिसमें सजेस्टेड क्वेश्चन, गेस किया हुआ क्वेश्चन, 66वें BPSC के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आप लोगों को दे चुका हूं। फर्स्ट वीडियो में दो प्रश्न मैंने दिया है, पहला है पटना कलम और दूसरा है क्वाड कंट्री। मैंने दोनों प्रश्न के बारे में आपसे कहा है कि आप इसके मल्टीपल डायमेंशंस में एक प्रश्न को तैयार करेंगे। और सेकंड वीडियो जो है मेरा, उसमें फिफ्टींथ फिनांस कमीशन, नया कृषि कानून, बिहार के बारे में मैंने दिया है कि बिहार में पंचायत चुनाव और बिहार में शराबबंदी। यह छह प्रश्न मैं आपको दे चुका हूं। आपको जो प्रश्न मैं दे रहा हूं इसको पढ़ना चाहिए, आपको तवज्जो देना चाहिए, इस प्रश्न को प्राथमिकता देनी है कि याद तो करेंगे ही, इसको पहले याद करेंगे, इसके मल्टीपल डायमेंशंस को याद करेंगे, इसके फैक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा समझेंगे। लिखने का प्रैक्टिस अभी आपको ज़्यादा से ज़्यादा करने हैं। इस वीडियो में मैं एक और चर्चा आपके साथ करना चाह रहा हूँ। मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, या तो व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा या टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा। आप जो प्रश्न अपने रूम में, घर में बैठ के लिखते हैं उसी को आप डॉक्यूमेंट में फ़ोटो खींचकर या फिर, अ, पीडीएफ बनाकर हमें वहाँ सेंड कीजिए। मैं एक बार देखना चाहता हूँ कि आप लोग जो लिखते हैं वो कैसा है। जो प्रश्न भी लिखते हैं, ऐसा नहीं कि मैंने जो कहा यही, और यह प्र-, चूँकि मेरा व्यू अभी बहुत ज़्यादा नहीं है, आप लोग जितने भी 5-10 स्टूडेंट देखते हैं मैं उतने का ही चेक करना चाहता हूँ। चूँकि बहुत सारा आ जाएगा तो मैं तो उतना चेक भी नहीं कर पाऊँगा। और देखा है जिन लोगों ने भी वीडियो ऐसा दिया है तो सबका रिव्यू नहीं कर पाते हैं। तो अभी मेरे पास स्टूडेंट की संख्या यूट्यूब पर कम है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे जो लिखते हैं ऐसा स्पेशल मेरे लिए नहीं लिखना है। हाँ, इतना ज़रूर करना है कि टाइम देख कर लिखना है, 20 से मैक्सिमम 22 मिनट लिखना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। उतने में आप कितना लिख पाते हैं किसी प्रश्न को, उतना ही मुझे पीडीएफ बनाकर सेंड कर दीजिए, मैं उसका रिव्यू करके आपको बताऊंगा प्रश्न में क्या कमी रह गई है और इसमें क्या जोड़ना है, क्या नहीं लिखना है, कहाँ बढ़ाना है, और या फिर आपने जो लिखा है इस पर कितना नंबर, मैक्सिमम नंबर्स आपको मिल सकते हैं। मैं आपको आपका लिखा हुआ दिखाऊंगा। आइए आज हम आपको दो प्रश्न देने जा रहे हैं। यह दोनों ही प्रश्न GS Paper वन के हैं और दोनों प्रश्न अति महत्वपूर्ण हैं। दोनों प्रश्न आपको मल्टीपल डायमेंशंस में तैयार करने हैं। एक प्रश्न जो कि GS Paper 1 के GS Paper 1 के सेक्शन 1 से है और दूसरा प्रश्न GS Paper 1 के सेक्शन सेकेंड से है। तो पहला प्रश्न है गांधी जी की विचारधारा। विचारधारा आप लोग पढ़ते हैं, गांधी, नेहरू, टैगोर, इस प्रकार से। तो यहाँ पर आपको गांधी जी की विचारधारा पढ़नी है। गांधी जी की विचारधारा जो पढ़ेंगे उसमें चंपारण सत्याग्रह को भी पढ़ेंगे, क्योंकि हो सकता है चंपारण सत्याग्रह भी आपसे पूछे। जब चंपारण सत्याग्रह आपसे पूछा जाता है तब भी आप मैक्सिमम बात वहाँ पर गांधी जी को कोरिलेट कर कर ही लिखते हैं। तो गांधी जी की विचारधारा पढ़ेंगे, चंपारण सत्याग्रह भी पढ़ लेंगे। गांधी जी की विचारधारा में उनका राष्ट्रवाद है, सामाजिक, आर्थिक एवं वर्ण व्यवस्था पर उनकी क्या विचारधाराएं थी, ये सब बात आप लोग को पढ़ लेना है। अगली बात है सेक्शन 2 की, कोरोना वायरस का सेकेंड वेव, इसके बारे में आपको विस्तार से लिखना है, उसका रिकवरी के बारे में बताना है, इकोनॉमिक लॉस को बताना है, वर्ल्ड के, वर्ल्ड उस समय इंडिया को किस प्रकार से सपोर्ट किया वो बताना है, vaccination strategy of India, India का वैक्सीनेशन स्ट्रैटेजी किस रूप में है, काम कर रही है, बहुत सारे देशों को वैक्सीन इन्होंने बांटा है, दिया है, तो वैक्सीनेशन स्ट्रैटेजी पर भी आपको लिखना है। उसके बाद जैसे कि कोविड नाइन्टीन का न्यू स्ट्रेन आया है, तो कोविड नाइन्टीन का न्यू स्ट्रेन के बारे में भी आपको जानकारी रखना है। वैक्सीनेशन डिप्लोमेसी को आप विस्तार पूर्वक पढ़ें। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई ना कोई प्रश्न पूछेगा ही, जैसा मुझे लगता है। ना भी पूछे तब भी आपको कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड मल्टीपल डायमेंशंस के क्वेश्चन आपको तैयार करके रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या पूछ देगा, हो सकता है हमने जितने बात आप लोग अब से अभी शेयर किया इनमें से और भी कुछ नया जोड़कर पूछ दे। इसलिए कोविड नाइन्टीन तो बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके छियासठवें BPSC mains के लिए, तो इसको तैयार करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो आज के लिए आपका दो प्रश्न है, दोनों ही प्रश्न बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, दोनों को तैयार कीजिए। और आप लोग, मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक या एक नंबर दे देता हूँ, वहाँ पर जो प्रश्न भी आप लिखते हैं, जो दो प्रश्न मैं आज दे रहा हूँ, ये, ये दोनों में से कोई प्रश्न यदि आप चाहें या दोनों के दोनों प्रश्न चाहें तो आप एक दो दिन में हमको लिख कर सेंड कीजिए। मैं देखना चाहता हूँ कि आप लोग की तैयारी कैसी है। बहुत बहुत धन्यवाद।